नमस्कार आप सभी का स्वागत है सागर कोचिंग सेंटर भगवानपूर में मैं हूं सरवन कुमार सागर तो बहुत दिनों के बाद आप लोग हमें फेश टू-फेश देख रहे हैं तो बहुत सारे वीडियो आप लोगों ने देखा होगा लेकिन स्क्रीन पर देखा होगा त तो जिसको की स्क्रीन पर बताने में फ़रा सा प्रोब्लेम हो जाता है तो आज की वीडियो में हम इसको बोर्ड पर बताने जा रहे हैं ताकि आपको कोई प्रोब्लम नहीं हो तो किस तरह का वीडियो क्वाल्टी है सौंड क्वाल्टी कैसा है क्योंकि यह नया माइक लिए इससे आप जो है वीडियो देख रहे हैं तो कमेंट करके बताइएगा कि आपको वीडियो क्वालिटी कैसा लग रहा है क्या इसमें आपको अच्छा से दिखाई दे रहा है अच्छा से आवास सुनाई दे रहा है अगर सब लेते हैं रिजनिंग का जो ब्लड लेसंस लिया गया है और इसको देखते हैं कैसे बनाना है तो देखिए इस तरह का रिजनिंग आपने देखा होगा कि एकजाम में पूछा था तो यहां पर देखिए एक सूचना दिया रहेगा ठीक है और उसके आधार पर चार या पांच प्रशन दिये रहेंगे तो उसका आपको उत्तर देना होता है तो इसको बनाना कैसे यह समझते हैं तो देखिए यहां क्वस्टन एक परिवार में जी एच आई जे के और एल छो सदस है एच की बहीन आई है जी का पोत्र एल है के पती का भाई है यह सूचना हो गया अब इ इस तरह के प्रशन को हल करने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे आप एक अस्टेक्चर बना लेंगे कैसे बनाना चलिए सीखते हैं तो यहां पर देखिए जी एच आई जे के और एल यह सभी क्या है एक परिवार के सदस हैं टोटल कितने सदस हैं अब कंडिशन क्या है एच की बहीन आई है चलिए यहां पर हम एच ले लेते हैं और इसका जो यहां पर आई है यह क्या हो गया बहीन हो गया तो इस तरह से लिख लेते हैं जो भी कंडिशन दिया है फिर क्या कह रहा है दूसरा कंडिशन है जी का पोत्र एल है अब यहां पर मान लेते हैं जी है इसका पोत्र, पोत्र मतलब होता है पोता, ठीक है, तो जी का पोता L है, तो जी का पोता अगर L है, तो इसका मतलब जी का कोई बेटा भी होगा, जो हमें ग्यात नहीं है, तो इसको इस तरह से चीन लगा देते हैं, कि चलो जी का कोई बेटा भी होगा, और उसका पोता हो गया L, चल पतनी है ठीक है और इसका पती कोन है पती नहीं दिया हुआ के के पती अब कोई इसका पती होगा जो हमें ग्यात नहीं है और इसके पती का भाई है लेकिन यह पती का कोन है भाई है पती का है भाई है बस इतना ही कंडिशन दिया हुआ था अब हमें सबसे पहले देखना होगा यहां पर क्या होगा, यहां दो जगा खाली बचरा इसमें क्या होगा, तो थोड़ा सा दिमाग लगाईए, देखिए इसमें K दिया गया है, L भी आपको मिल गया, यहां G भी आपको मिल रहा है, और यहां H भी मिल रहा है, और I भी मिल रहा है, कौन इसमें, कौन ऐसा सदस है जो इसमें नहीं मिला, देखिए, जे इसमें नहीं लिया गया है, तो इसका मतलब यह जो खाली जगह है, तो यहां पर कुन बेठा हुआ है, जे बेठा हुआ है, ठीक है, तो निकाल लिए सभी छो सदस का, इसका मतलब जे यहां पर है, तो एक ही जगह होगा कहीं जे, तो इस प्रस्णों का उत्र दे सकते हैं तो चलिए पहला प्रस्ण पर चलते हैं पहला प्रस्ण में पूछा गया है आई का एल से क्या सम्मंद है यहाँ पर एक चीज आपको और ध्यान रखना है बला रिलेशन में के और से इसको ध्यान रखना है जिसमें के लगा हो या से लगा हो उसके तरफ से आपको रिलेशन सोचना है ठीक है जिसमें के हो या से हो तो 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 यहाँ पर है अब अब एल से कहां जाना हमें आहीं के पास ठीक है जिसमें से यह के लगा पास जाना तो यह हो गया देखिए कितना आसानी से निकल गया दूसरा प्रस्ण देखिए यहां पर परिवार में कूल कितनी महिला सदस्य है अब कितनी महिला सदस्य आपको असपष्ट दिखाई दे रहा होगा यहां पर पतनी है और यहां पर बहन है तो कितने हो गया दो तो महिला सदस तीस तरह प्रस्थते प्रस्न पीजलते हैं कि का पती कूल होगया जैसे यहाँ पांक हो जाय और इसमें structure बनाना ही चाहिए आपको, क्योंकि इस सबाल में 5 questions है, और इसका मतलब 5 नमबर आपको परिक्षा में मिलेगा, तो अगर इसमें 2-3 मिनट का समय आपको लग भी जाता इसको बनाने में, तो बनाना चाहिए, क्योंकि 5 नमबर आएगा, तो एक question भी एक मिनट का समय तो मिलता एक्जाम में, यहां पर चौथा प्रस्ण लेते हैं, जे का एच से क्या सम्बंद है, देखिए, यहां से किसमें लगा हुआ है, एच में, तो एच के तरफ से सोचेगा, तो एच का जे से, तो एच यहां पर है, और हमें आना है, जे पर, तो यहां पर, तो देखि के तरफ से सोच जी का संबंद जे किधार है यहां पर और इसका संबंद किस से पूछ रहा है यहां पर है और यह का जी को ने बताईए जिए को उने है पिता है ठीक है जी कौन हो जाएगा इ hop फट कितना आसानी से इस तरह की दिजनिंग को हम हल कर सकते हैं ह 올 करना है दूसरी ताइप के करें सवाल और यहां पर देखें किस तरहसे आपको पूछा जाएगा यहां पर प्रस्ण है आशा का परीचश कराते हुए भासकर से कंदित हैं असे अपसे आपको सोचना है तो इसको हम कैसे सॉल कर सकते हैं चलिए यहां पे कुन-कुन है आसा, और भासकर हैं आसा का परीच़ार एयरा कुन भासकर तो इसको यहां पर हया लिख लेता है ताको आपको समझने माला हो चली यहां पर पहले crypto है भासकर और इधर है आशा तो आशा का परिचाय कोन करा रहा है भासकर, क्या बोलता है कंडिसन इसको इस तरह से बना लिजेगा तब समझ में आयगा भासकर ने का उसके पिता यानी कि आशा का पिता ठीक है, यहां पिलिख देते हैं पिता, उसके पिता मेरे पिता के इकलोते पूत्र है इसका ये कौन है पूत्र है और कैसा पूत्र है इकलोता मतलब एक ही बेटा है ठीक है इकलोता पूत्र है आसा भासकर से किस परकार सम्मंदित है तो यहां पर दिए किस में भासकर में तो भासकर के तरफ से सोचिए चलिए भासकर का यह हो गया पिता अब भासकर के पिता का पूत्र कोन हो गया खुद भासकर हो जाएगा यह भासकर का भाई होता लेकिन कंडिशन यह है कि एकलोता प आप भासकर का यह कुन है पुत्री कितना निकल गया तो इस तरह से चोटा सा श्ट्रेक्टर बनाएंगे और उसके अधार प्रश्नों का उत्तराप आसानी से दे सकते